नमस्ते and welcome to home happiness and life with Pratima. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए कोई DIY या फिर कोई रेसिपी नहीं शेयर करने वाली हूँ, बल्कि आज मैं आप सब लोगों की मुलाकात करवाने वाली हूँ मेरे किचन में आए हुए एक नए सदस्य से, और वो है मेरा नया फिलिप्स का mixer grinder cum food processor. तो एक बात सबसे पहले मैं बता दूं कि ये कोई भी प्रमोशनल वीडियो नहीं है। इसे मैंने हमारे यहाँ की एक लोकल शॉप से परचेस किया है और इसे परचेस किए हुए मुझे दो महीने हो चुके हैं और उसके बाद मैं आप लोगों के साथ इसके साथ जो मेरा एक्सपीरियंस रहा वो शेयर करने जा रही हूँ। तो इसकी जो अनपैकिंग अनबॉक्सिंग की जो क्लिप्स है वो दो महीने पुरानी है, पर मैंने शुरू से मैं आपको दिखा सकूं कि ये किस तरह से पैक होते होके आता है और इसके साथ हमें क्या-क्या मिलता है, तो वो सब मैं आपको अच्छे से दिखा सकूं, इसलिए मैंने पूरा अनबॉक्सिंग के साथ इसे शूट किया है। और साथ में मैंने इसका जो फूड प्रोसेसिंग का जो पार्ट है उसका भी मैंने Demo दिया हुआ है। हो सकता है आप सभी के घर में फूड प्रोसेसर हो और आप सब उसे यूज़ कर रहे हो अच्छे से, पर कुछ लोगों के पास अगर नहीं हो या फिर कुछ लोग चेंज करना चाहते हैं और कौन सा परचेस करूँ उस लिए उसके लिए अगर कुछ देखते हैं तो उनकी हेल्प हो जाएगी। इस हिसाब से मैंने इसका Demo शेयर किया हुआ है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो कुछ इस तरह के बॉक्स में ये पैक होकर आता है। ये कंपनी की ही पैकिंग होती है और इस पर आप देख सकते हैं एमआरपी जो लिखी हुई है वो काफ़ी ज़्यादा है। आ, मुझे ये सेवन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड मुझे मिला है लोकल शॉप पे, और ऑनलाइन पर भी आप देखेंगे तो सेवन थाउज़ेंड के अराउंड ही इसका प्राइस है। इसके अलावा और भी कई सारे जो स्पेसिफिकेशंस है वो इस बॉक्स पर दिए हुए हैं। इसके साथ हमें दो साल की वारंटी जो है हमें प्रोडक्ट पे मिलती है और पाँच साल की वारंटी मोटर पे मिलती है। और अब इसे ओपन करके देखते हैं कि इसके साथ हमें क्या-क्या मिला है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये पैक होके आया है और इस बड़े बॉक्स के अंदर भी दो से तीन छोटे-छोटे बॉक्स में ये सारी चीज़ें पैक करके आई हुई है और इस तरह से पॉलीथीन में पैक की हुई है। तो सबसे पहला जो है ये इसका मेन पार्ट जो इसकी बॉडी है, तो ये कुछ इस तरह की है और यहाँ पर एक नॉब दिया हुआ है और एक दो तीन ज़ीरो से लेकर एक दो तीन तक हम स्पीड एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये जो एक जार है ये जूस बनाने के लिए दिया हुआ है, तो इसके अंदर एक तरह से देखिए एक फ़िल्टर ऑलरेडी लगा हुआ है। ये फ़िल्टर रिमूवेबल है, तो इसे भी इसे निकाल कर भी आप इस जार को यूज़ कर सकते हैं मिल्क शेक और स्मूदीज़ वगैरह बनाने के लिए।
ये देखिए कुछ इस तरह से इस फ़िल्टर में नीचे जो है, जो आप देख सकते हैं वो एक तरह की जाली लगी हुई है। तो जब भी हम इसमें फ्रूट जूस बनाएंगे तो जो सीड्स वगैरह है फ्रूट की वो अंदर की साइड रह जाती है और हमें जूस फ़िल्टर करके मिलता है, अलग से फ़िल्टर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये दो जो है ये मिक्सी के जार है, जैसे हमारे नॉर्मल मिक्सी के जार होते हैं वैसा ही ये एक छोटा और एक बड़ा जार है। और ये है एक हमारा जो फूड प्रोसेसर का जार है, इसमें सारे जो भी फूड प्रोसेसर के काम है वो हम इस जार में कर सकते हैं। तो इसमें ऑलरेडी देखिए मैंने आपको आटा नीडिंग वाला ब्लेड मैंने लगाकर दिखाया है। इसके अलावा इसके साथ ये एक जो है ये ग्रेटिंग वाला ब्लेड है, यानी कि कद्दूकस करने के लिए। तो जो भी सब्जियां वगैरह आप कद्दूकस करना चाहते हैं। और ये एक ये है स्लाइड करने स्लाइसिंग वाला ब्लेड है, तो इसे आप इस तरह से चेंज करके यूज़ कर सकते हैं, सेम ये जो प्लेट है प्लास्टिक की उसमें लगाकर। इसके अलावा ये एक ब्लेड है, ये चॉपिंग के लिए दिया हुआ है, जैसे हमें प्याज वगैरह सब्जियां वगैरह चॉप करनी है तो इसे हम इस फूड प्रोसेसर में लगाकर चॉप कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से देखिए जो आटा नीडिंग वाला ब्लेड हम जिस अटैचमेंट पर लगाते हैं उस पर ही हमें ये ब्लेड लगाना है और इसे जो है फूड प्रोसेसर में डालकर चॉपिंग के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है जो इसका नेक्स्ट अटैचमेंट है वो है ये सिट्रस फ्रूट्स के लिए है। ये भी एक जूसर है, तो इसे आप इस फूड प्रोसेसर पर अटैच करके जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं जैसे मौसम्बी, संतरी वगैरह, उन फ्रूट्स का जूस आप इस जूसर में निकाल सकते हैं। तो ये सारे अटैचमेंट्स हमें इसके साथ मिलते हैं। अब हम वन बाय वन इन सब का डेमो देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये जूस का जो जार है इसमें देखिए ये फ़िल्टर मैंने अटैच कर लिया है और यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ वाटरमेलन का जूस। तो जो वाटरमेलन के पीसेस है उनको मैं इस फ़िल्टर के अंदर डाल दूँगी और नॉर्मल मिक्सी जार की तरह हमें इसे भी सिर्फ आधे तक भरना है फ्रूट के पीसेस से। और इसके अंदर भी फ़िल्टर के लिए एक लीड दिया हुआ है वो भी लगाना है और जार का भी लीड लगाना है। और फिर हम इसे जो है हमारे मिक्सर पे लगाकर इसे इस तरह से देखिए जूस निकाल सकते हैं। तो शुरू में मैंने जो है बहुत ज़्यादा भर दिया था इसमें वाटरमेलन, तो थोड़ा सा टाइम लग रहा था जूस निकालने के लिए। और बाद में मैंने फिर जो पीसेस है वाटरमेलन के उन्हें थोड़ा सा कम कर दिया। तो अब देखिए कितनी जल्दी से इसमें जो है जूस बन रहा है। इसके साथ आप कुछ नमक या फिर शुगर वगैरह ऐड करना चाहे तो वो भी आप जूस बनाते समय ही इसमें ऐड कर सकते हैं। मुझे कुछ ऐड नहीं करना था तो एज़ इट इज़ मैंने ये जूस बनाया है।
तो कुछ इस तरह से देखिए हमारा जूस बन करके रेडी हो गया है। अब इसे डायरेक्टली आप सर्विंग ग्लास में जो है इसे पोर कर सकते हैं। अलग से आपको फ़िल्टर करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके जो अंदर वाला फ़िल्टर है इसी में सारे सीड्स वगैरह अंदर फ़िल्टर हो जाते हैं। और ये फ़िल्टर निकाल कर आप इसी जार से मिल्क शेक और स्मूदीज़ वगैरह भी बना सकते हैं। अब हम देखेंगे जो इसका फूड प्रोसेसर का पार्ट है उसका हम Demo देखते हैं। तो जो चॉपिंग का ब्लेड है उसे मैं अटैच कर रही हूँ। कुछ इस तरह का एक अटैचमेंट आता है, उसके साथ पहले इस ब्लेड को अटैच कर लेना है और फिर हम इसे फूड प्रोसेसर में अटैच कर देंगे। और जो भी सब्जियाँ वगैरह आपको चॉप करनी है तो इन्हें देखिए इस तरह से टुकड़ों में काट लेना है और फिर इस फूड प्रोसेसर में डाल देना है। और इसका जो लीड है, जो ढक्कन है, इसे भी कुछ इस तरह से हमें लॉक करना है। इसका जो ब्लैक पोर्शन है वो हैंडल के ऊपर आए। और ये जो अटैचमेंट अभी मैंने डाला ये हमें सब्जियां वगैरह प्रेस करने के लिए दिया हुआ है। जब हम ग्रेटिंग या फिर स्लाइसिंग करते हैं, मैं आगे आपको दिखाऊंगी वीडियो में। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने इसमें डाला है कैबेज यानी कि पत्ता गोभी, और वो कितना अच्छे से जो है बारीक हो रहा है। और ये मेरा थोड़ा सा ज़्यादा कैबेज था तो इसे मैंने दो बैचेस में बनाया है। मुझे मंचूरियन बनाने थे तो उसके लिए मैंने इसे चॉप किया है। तो कुछ इस तरह से देखिए बहुत ही महीन जिसे हम कहते हैं, इसमें चॉपिंग का काम हो जाता है। कुछ पराठे वगैरह आप, आपको बनाने हो सब्जियों से तो उसके लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें आटा गूंद के आपको दिखाऊंगी। तो आटा जो है इसकी साइड्स में चिपक ना जाए इसके लिए मैंने अच्छे से जो है इस फूड प्रोसेसर के जार में ऑयलिंग कर लिया है। और सेम तरीके से जैसे हमने चॉपिंग वाला ब्लेड इसमें अटैच किया था, ये आटा नीडिंग वाला ब्लेड है, तो इसे जो ये सेंटर का अटैचमेंट है उसके साथ अटैच करेंगे और फिर फूड प्रोसेसर के जार में इस तरह से डाल देंगे। और ब्लेड पर भी मैंने जो है अच्छे से ऑयलिंग कर ली है ताकि इस पर आटा चिपके नहीं और बाद में हमें वॉश करने में परेशानी ना हो। और इसमें मैंने दो कप आटा डाला है और आटा डालकर हम इसका ढक्कन लगा के इसे मिक्सी पर फिक्स कर देंगे। पानी हमें पहले नहीं ऐड करना है और बाद में हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसे चलाना है। अब जो ये इसके साथ जो अटैचमेंट दिया है इसमें पानी भरकर आप मेज़र कर सकते हैं। इसके ऊपर दिया हुआ है कि एक कप आटे के लिए इतना पानी लगेगा, पर आप अपने अंदाजे से में भी अंदाजे से भी इसमें पानी डाल सकते हैं। ऐसा कुछ ये ज़रूरी नहीं है कि उस हिसाब से ही पानी डाला जाए। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मैंने इस आटे को भी इसमें बना लिया है। तो कुछ इस तरह से जैसे नॉर्मली हम हाथों से आटा बनाते हैं वैसे ही टाइप का आटा इसमें बन जाता है और इसे हमें थोड़ा सा बाद में हाथों से एक जैसा करना पड़ता है।
तो ये देखिए बिल्कुल जो है नॉर्मल सा आटा इसमें बन के रेडी हो जाता है। अब हम इसमें स्लाइसिंग और ग्रेटिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने कैरेट और ककुम्बर या को जो है पहले से छिलके निकाल कर रेडी कर लिया है। और ये है हमारा स्लाइसिंग वाला ब्लेड। तो इसे हमें ये जो प्लास्टिक की इस तरह के प्लेट मिलती है उसके साथ कुछ इस तरीके से अटैच करना है। यहाँ पर देखिए एक खांचा दिया हुआ है, तो इसमें हमें इस तरह से इसे फिक्स करना है। बहुत ही आसानी से ये ब्लेड लग जाता है। और फिर से इसे जो अटैचमेंट हमने पहले ब्लेड्स लगाने के लिए यूज़ किया था, आटे वाला और चॉपिंग वाला, उसी अटैचमेंट के साथ इसे फूड प्रोसेसर के जार में अटैच कर देना है। और फिर जो फूड प्रोसेसर के जार का ढक्कन है उसे हम अच्छे से लॉक कर देंगे। और जो ये ऊपर ऊपर से जो सब्ज़ी डालने के लिए जो जगह दी हुई है वहाँ से हमें जो है सब्ज़ी डालनी है। और प्रेस करने के लिए ये इस तरह का जो है दिया हुआ है उन्होंने अटैचमेंट, तो उसके साथ ही आपको प्रेस करना है, इसमें कभी भी उंगलियां वगैरह नहीं डाले। और बस हमें मिक्सर को चलाना है और ऊपर से सब्जियों को हल्का सा प्रेस करना है। तो इस तरह से देखिए स्लाइसिंग हमारी इसमें सब्जियों की जो स्लाइसिंग है वो हो जाती है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से पतले पतले स्लाइसेस जो है कुकुम्बर के मैंने इसमें बनाए हैं। और अब देखते हैं हमें जो ग्रेट करने वाला ब्लेड लगाना है तो उसके लिए पहले हमें ये स्लाइसिंग वाला ब्लेड निकालना होगा। तो निकालते समय भी देखिए जो एक खांचा मैंने आपको जो दिखाया था तो उसी को हमें हल्का सा प्रेस करके वहाँ से ये ब्लेड इस तरह से निकालना है। और फिर हम जो ग्रेटिंग के लिए दिया हुआ ब्लेड ब्लेड है, कद्दूकस करने के लिए दिया हुआ, उसे यहाँ पर इस तरह से अटैच कर देंगे। और फिर इस प्लेट को जो है पहले जैसे हमने अटैच किया था उसी तरह से इस फूड प्रोसेसर में फिर से अटैच कर देंगे और इसका लिड लगाकर हम इसे जो है मिक्सर पर फिक्स कर देंगे। और फिर ऊपर से हमें जो सब्ज़ी कद्दूकस करनी है वो डालनी है और मिक्सी को चलाना है। और बिल्कुल दो मिनट में ये गाजर जो मैंने इसमें डाले थे ये कद्दूकस करके तैयार हो गए हैं। और फिर इस तरह से देखिए ये ब्लेड मैं हटाकर आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से देखिए स्लाइसिंग और ग्रेटिंग जो है सब्जियों की आप इसमें कर सकते हैं। और स्लाइसेस जो है थोड़ा सा हल्का सा आप अगर सब्ज़ी को प्रेस करेंगे इसके हिसाब से जो प्रेस करने के लिए दिया हुआ अटैचमेंट है उसके उसकी हेल्प से, तो हल हल्की सी मोटी स्लाइसेस भी आप इसमें बना सकते हैं। उसके बाद देखिए जो ये सिट्रस फ्रूट्स के जूस निकालने वाला जो अटैचमेंट है, यानी कि मौसम्बी और ऑरेंजेस वगैरह, तो उसे भी हमें इसके ऊपर अटैच करना है।
और इस तरह से देखिए इसे हमें हैंडल की तरह इस इस हैंडल नहीं सॉरी जो इसका लीड है उसी की तरह इसमें फिक्स करना है और फिर इसको हमें मिक्सी के ऊपर लगाना है और ये इस तरह से इसका ऊपर वाला अटैचमेंट है वो हम लगाएंगे। और जो सिट्रस फ्रूट्स है उनको आप दो पार्ट्स में कट कर लेंगे हाफ में और उसको इस तरह से इसके ऊपर रख के आप मिक्सी को चलाएंगे। तो इस तरह से देखिए ऊपर वाले हिस्से में सारे बीज वगैरह रह जाएंगे और नीचे जो है जूस फिल्टर होके आ जाएगा। तो इस तरह से आप वो जूस भी बना सकते हैं। और ये दो जो दो जार है तो ये नॉर्मल मिक्सी के जार जैसे होते हैं वैसे ही जार है जिन्हें हम वेट और ड्राई ग्राइंडिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। और दोनों जार्स की लीड के साथ इस तरह का रबर गास्केट भी दिया हुआ है। तो कुछ इस तरह से ये पूरा जो है मिक्सी जो है इसका मैंने आपको आपके साथ में Demo शेयर किया है।
तो कुछ इस तरह से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ दो महीनों से। और परचेस करने से पहले मैंने भी थोड़ी सी सर्च की थी इंटरनेट पे कि इसके जो रिव्यूज़ वगैरह है वो कैसे है, जो ऑनलाइन वेबसाइट्स पर भी ये अवेलेबल है। तो वहाँ पर इसके जो रिव्यूज़ थे तो कुछ लोगों ने मेंशन किया था कि थोड़ी सी जो है केमिकल्स के बर्न होने की स्मेल आती है या फिर जो है स्मोक वगैरह आ, आ, आता है, ऐसे कुछ रिव्यूज़ मैंने पढ़े थे। पर मैंने इसे लोकल शॉप से मैंने परचेस किया और उन लोगों को भी मैंने पूछा कि इसका रिव्यू कैसा है, तो उन्होंने कहा कि अच्छा है आप ले जाइए। और जबकि मैं लोकल शॉप से परचेस कर रही थी तो कोई भी प्रॉब्लम आता तो वो लोग मुझे सर्विस देते। तो इस हिसाब से मैंने इसे परचेस किया और दो महीने से यूज़ भी कर रही हूँ, इसके साथ कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। जो इसमें स्मेल आती है या फिर जो भी स्मोक आता है केमिकल्स के बर्न होने का इसे यूज़ करते समय, तो इसका जो मैनुअल है उस उस पर अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर एक नोट लिखा हुआ है कि शुरुआत में जो इसका नया नया पेंट वगैरह है उसकी वजह से जब ये हीट होता है तो पेंट की स्मेल आ सकती है, ऐसा उस पर ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। तो वो जो स्मेल होती है वो पेंट की होती है, पर मेरे केस में उतनी स्मेल भी नहीं आई है और अच्छे से ये दो महीने से चल रहा है। मैंने इसमें इडली डोसा का बैटर हम बनाते हैं तब या फिर मेदू वड़े का, तब बहुत ज़्यादा देर तक हम इसे यूज़ करते हैं, तो वो भी मैंने इन दो महीनों में दो तीन बार बनाया, इसके साथ कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। और रही बात नॉइज़ की, तो जो नॉर्मल मिक्सी की जो आवाज़ आती है उतनी ही आवाज़ इसकी भी आ रही है। और एक बात ये भी है कि अगर हम हाई पावर वाली मोटर का कोई भी इक्विपमेंट लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि जितने वॉट्स वाली मोटर होगी, जितने ज़्यादा वॉट्स वाली मोटर होगी उतना ज़्यादा उसका आवाज़ आएगा। तो ये 700 वॉट्स वाली इसकी जो मोटर है वो है, तो उस हिसाब से इसका जो नॉइज़ है वो नॉर्मल है। इसमें मुझे कोई ऐसा नहीं लगा कि ये कुछ ज़्यादा आवाज़ कर रहा है।
तो ये था मेरा एक्सपीरियंस इस प्रोडक्ट को यूज़ करने का। अगर आपने इसे यूज़ किया है तो आपका आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आपको आई होप आपको इस वीडियो से थोड़ी सी हेल्प मिली हो और थोड़ी सी भी आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर दीजिए। और हाँ, अगर आपने मेरा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर दिया है तो उसका, उसके लिए आपका दिल से शुक्रिया। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए, इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you for watching.